हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। चाइना और Philippines के बीच में फिर टेंशन बढ़ गया है South China Sea में, और इसमें भारत जो है वह Philippines का साथ दे रहा है। क्लियर। और इसका कारण क्या है? कारण है Sierra Madre. Sierra Madre एक जहाज है, बहुत पुराना जहाज है। तो इस जहाज के कारण क्यों इस दोनों के बीच में टेंशन बढ़ गया है, ये हम देखेंगे। अब इंडिया क्यों Philippines का साथ दे रहा है? देखिए, एक डिप्लोमेसी में बोला जाता है कि अगर दुश्मन बड़ा हो तो उस दुश्मन के दुश्मन को साथ दो। यानी चाइना का दुश्मन Philippines है, तो Philippines को इंडिया ने साथ दिया और इसके लिए इंडिया ने अपना क्रूज मिसाइल भी इसको दिया, जिसके लिए मैं एक वीडियो बनाया हूं बड़ा अच्छा कि ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल जो है Philippines को ऑलरेडी डिलीवर हो चुका है, है ना। और यह जो Philippines मिसाइल है यह दुनिया का जाना माना क्रूज मिसाइल है जो रसिया और इंडिया ने मिल के डेवलप किया है। क्लियर। तो अब हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे क्या हुआ, ये क्या सिचुएशन था, क्या न्यूज़ था, क्यों Sierra Madre के कारण दोनों के बीच में टेंशन बढ़ रहा है South China Sea में। South China Sea क्या है, उसके किनारे और कौन से देश है, ये सारी चीज अभी हम देखेंगे और कोशिश करेंगे समझने का। चलिए, South China Sea जो समुद्र है इसके चारों तरफ चाइना है, Philippines है, मलेशिया है, वियतनाम है, ब्रुनई दारुसलेम है। ये सारे लोग एक दूसरे के बीच में कंपटीशन करते रहते हैं। क्लियर कि ये मेरा अधिकार है, ये मेरा अधिकार है। परेशान मत होंगे, सभी आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन जो Philippines है और चाइना है, यह दोनों पार्टिकुलर रूप से लड़ते रहते हैं। इसके लड़ाई का दो हज़ार सोलह में तो इंटरनेशनल कोर्ट का जजमेंट भी चाइना नहीं माना। क्लियर। अभी का जो लड़ाई का कारण है, टेंशन का कारण है, टेंशन बढ़ने का कारण है Sierra Madre. और Sierra Madre क्या है हम बता चुके हैं, वर्ल्ड वार सेकेंड एरा का जहाज है, पनडुब्बी जहाज है। क्लियर। इसके कारण ऐसा हुआ है, है ना। अब ये रहा जहाज जो कि Sierra Madre है, जिसके कारण हुआ है। और ये रहा South China Sea, हमारा इंडिया है, ये बे ऑफ बंगाल है, ये अरेबियन सी है, और ये जो एरिया है यह है South China Sea. और इस South China Sea के जो अगल बगल है, जैसे यहाँ Philippines है, आपको यहाँ पे मलेशिया है, यहाँ पे वियतनाम है, है ना। इन लोगों के बीच अब इस एरिया को लेके एक क्लेम किया जाता है कि चूंकि समुद्र में जो है ना बहुत बहुमूल्य धातुएं मिलते हैं। मैं एक वीडियो बनाया था हाई सी पर, जाके एक बार चेकआउट कीजिएगा, है ना। इसको थोड़ा सा और नजदीक से देखिए, इसमें दो आइलैंड है, एक को बोलते हैं स्पार्टली आइलैंड, दूसरा को बोलते हैं पार्सेल आइलैंड या पार्सेल भी बोलते हैं। इस दोनों आइलैंड में एक तो तेल का भंडार है, दूसरी बात बहुमूल्य धातु का भंडार है। इसलिए इस आइलैंड के लिए ज्यादातर लड़ाई होता है, जिसमें सबसे ज्यादा वोकल कौन है? ये Philippines है। और भी है, ब्रुनई भी है, मलेशिया भी है, आपको यहाँ वियतनाम भी है, है ना। लेकिन सबसे ज्यादा वोकल Philippines क्यों है? चूंकि Philippines को साथ देता है यू एस ए, अब हम भी दे रहे हैं साथ, इंडिया भी साथ दे रहा, इसीलिए थोड़ा सा इसको हिम्मत होता है। इसलिए तो हमने ब्रह्मोस भी इसको दे दिया। और ब्रह्मोस का एरिया क्या है? इतना एरिया कवर कर लेगा, तो इतने एरिया में ब्रह्मोस का जवाब अभी चाइना के पास नहीं है। ब्रह्मोस जाना माना क्रूज मिसाइल है इंडिया, चूंकि इसको डेवलप रसिया के मदद से किया गया है। क्लियर? अब हम आते हैं कि इसका कारण क्या है। कारण तो आप समझ गए, कारण क्या है, वह सीप है Sierra Madre. वह सीप कहां पे है? वह सीप है Second Thomas Shoal submerged reef, यानी एक रीफ है जो पानी के अंदर है, डूब गया है, थोड़ा सा चट्टान ऊपर है, वहां पे वह सीप रखा गया है। उस जगह का नाम है Second Thomas Shoal. और यह कहां पे है Second Thomas Shoal? ये स्पार्टली आइलैंड के बीच यहां पे है। अब यह सीप सेकंड थॉमस जो सोल, अभी देखेंगे हम, है ना, यह सीप जो है वहां पे रखा हुआ है थॉमस सोल पे। अब अगर कोई पुराना सामान ही कहीं पे रखा हुआ है, मतलब क्या हो गया कि उस पर टेरिटोरियल मेरा अधिकार है, टेरिटोरियल हम क्लेम कर सकते हैं, है ना। अब यहाँ पे या तो एकदम सड़ा हुआ सीप है, किसी काम के लायक सीप नहीं है। अब Philippines अभी क्या किया है कि वहां पे कारीगर बोट के माध्यम से भेज के उसको रिपेयर करा रहा है। अब यह देख के चाइना क्या चाइना का जो कोस्ट गार्ड है और जो उनका मिलिटिया शिप है वह उसको रोकने का कोशिश कर रहा है, यानी टकरा रहा है, उसको काम करने नहीं दे रहा है। यह पता कैसे चला है? यह शिप ट्रैकिंग डाटा जो सैटेलाइट के पास और वीडियो है उससे पता चला है कि चाइना उसको रिपेयर नहीं करने दे रहा है। इसका कारण क्या है कि चाइना को लग रहा है कि यह शिप को रिपेयर कर रहा है, मतलब इस एरिया को वो अपना अधिकार क्षेत्र मानता है, लेकिन South China Sea का मोर देन नब्बे परसेंट एरिया पर चाइना अभी भी अपना अधिकार जताता है। आ गया बात समझ? यही कारण है कि यह टेंशन बढ़ा है दोनों के बीच में। ये रहा आपका Second Thomas Shoal और स्पार्टली आइलैंड के इधर है ना, और यहाँ पे Philippines है, यानी यहीं पे वह जो सीप हम बताए हैं वह सीप बहुत दिन से रखा हुआ है, है ना। लेकिन अभी क्या किया, यहाँ पे रिपेयर करने गया तो यह इनको परेशानी हो रही है कि रिपेयर करने का मतलब इसका टेरिटोरियल क्लेम अपना मान रहा है कि यह जगह मेरा है, है ना।
अब हम आते हैं कि Sierra Madre के थोड़ा सा बारे में समझ लेते हैं। Sierra Madre सौ फीट लंबा एक शिप है जो यू एस ए में बनाया गया है। कब? वर्ल्ड वार सेकेंड में। वर्ल्ड वार सेकेंड कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस के बीच में। उसको कमीशन किया गया उन्नीस सौ चौवालीस में एज ए लैंडिंग शिप, यानी वहां पे कुछ लैंड कर सकते थे शिप पे। उसके बाद में उन्नीस सौ चौवन से पचहत्तर के बीच में जब वियतनाम वार हुआ था, वियतनाम वार मीन्स कम्युनिस्ट और समझिए नाटो के बीच हुआ था, नॉर्थ वियतनाम साउथ वियतनाम ऐसे करके था, है ना। तो उसमें यू एस ए ने इस शिप को भेजा। उसके बाद में उन्नीस सौ छिहत्तर में वह Philippines को यह शिप दे दिया, चूंकि वह यू एस के दोस्त हैं, एलाई है। उन्नीस सौ निन्यानवे से वह जो शिप है वह Second Thomas Shoal पे पड़ा हुआ है उन्नीस सौ निन्यानवे से। और जो वो जो आइलैंड है एकदम अनइनहेबिटेड, वहां कोई रहता नहीं है, वहां कोई रहता ना, वहीं पे शिप पड़ा हुआ, सड़ चुका है शिप। अब यहां पे Philippines क्या कर रहे हैं, वहां पे रिपेयर करने के लिए भेज रहे हैं, तब यह चाइना उनको रिपेयर नहीं करने दे रहा है। उसके कुछ दिन के बाद कुछ दिन के बाद सेंट थॉमस शोल के बगल में ही एक Mischief Reef है, वहां पे चाइना ने अपना क्लेम कर दिया, है ना। इसके इससे वहां पे थोड़ा सा जो टेंशन है बढ़ने लगा। क्लियर। अब जो सीप को हटाने की बात हो रही है तो सड़ा हुआ सीप है, हटाया जा सकता है, है ना, उसको रिपेयर कराने की क्या जरूरत है। लेकिन Philippines बोलता है कि नहीं, यह सीप जो है यह यह बताता है कि वह एरिया मेरा है, क्योंकि उसके बगल में आप Mischief Reef को तो आप क्लेम कर लिए, अगर सीप वहां से हट जाता है तो आप इसको क्लेम कर लेंगे, इसीलिए यह सीप यहां पे रहेगा। क्लियर। यह है Sierra Madre. देखिए यह स्पार्टली आइलैंड है यहीं पे। अभी जो नाइन डैश लाइन देख रहे हैं ना, नाइन डैश ये चाइना का दिया हुआ है, मतलब क्या कि यह एरिया मेरा है, ये पूरा मेरा है, यानी ये लोग को कुछ नहीं मिलेगा, ये लोग तेल बेचने जाए, इन लोगों को कुछ नहीं मिलेगा, ये एरिया मेरा है। हालांकि Philippines थोड़ा सा वोकल है, लेकिन वह इंटरनेशनल कोर्ट का भी ऑर्डर चाइना नहीं माना, है ना। तो यार सेकंड थॉमस। अब हम आते हैं, यह सीप है, देखिए क्या स्थिति है Sierra Madre का, Sierra Madre का क्या स्थिति है। और यह अब अब यहां पे है, यह डूबा हुआ है, थोड़ा सा पत्थर है उसी पे है। अब यह सीप है या या Philippines का सीप है, मतलब क्या कि यह जगह मेरा है। अब इसको रिपेयर करने के लिए भेजा है बोट वगैरह, कारीगर वगैरह, वहां उसको राशन पानी दूसरे बोट से क्रू मेंबर के लिए, तब इनको परेशानी हो रही है। यही टेंशन का मेन कारण है। अब हम देखते हैं कि स्पार्टली आइलैंड क्यों टेंशन है ज्यादा। थोड़ा सा मैं बता चुका हूं, चूंकि देखिए, कोई भी सी के अगल बगल जो भी कंट्री होता है उनका कुछ इंटरनेशनल लॉ है, राइट का, अधिकार का उस सी पर। क्योंकि सी में बहुत सारे मैरीन रिसोर्स होते हैं, सी में रिसोर्स होते हैं, मछली होते हैं, बहुत बहुमूल्य धातुएं होते हैं, है ना, तेल होते हैं, है ना। तो उसके लिए बनाया गया है exclusive economic zone U N के द्वारा, यानी आप दो सौ नॉटिकल माइल, यानी अगर किलोमीटर में गए तीन सौ सत्तर किलोमीटर तक आपका वहां वहां आप लिविंग और नॉन लिविंग रिसोर्स पे आपका अधिकार होगा। थोड़ा सा यहां देखिए, यह लैंड है, लैंड से बारह सौ सॉरी बारह नॉटिकल माइल बारह नॉटिकल माइल आपका टेरिटोरियल एरिया रहेगा, यानी इस एरिया में आप समुद्र में कुछ भी कर सकते हैं। इसके अलावा समुद्र के जो ऊपर ये जो आकाश है वहां भी आप कुछ कर सकते हैं। यहां पे आपका अधिकार है, अगर आप चाहें कोई जहाज अगर आ रहा है इस बारह किलोमीटर तो आप नहीं भी आने जा सकते हैं। लेकिन इस जो exclusive economic zone है जो यहां तक है आपका, यहां पे इंटरनेशनल लॉ के अनुसार आप लिविंग और नॉन लिविंग का यहाँ पे एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, मछली पकड़ सकते हैं, यहाँ पे कोई अगर रिसोर्स है ले सकते हैं, तेल निकाल सकते हैं, लेकिन आकाश पे आपका अधिकार नहीं है, है ना। लेकिन हाई सी में किसी तरह का कोई अधिकार नहीं है आपको। इसी के लिए यू एन बना रहा अपना रूल रेगुलेशन। आ गया बात समझ में। अब यहां पे देखिए, अब इस एरिया में बहुत सारे कंट्री है, तो उनका जो एरिया है दो सौ नॉटिकल माइल ओवरलैप करता है, ओवरलैप करता है, यानी उनका ओवरलैपिंग क्लेम हो जाता है। और दूसरी बात कि स्पार्टली आइलैंड और पार्सेल आइलैंड है, यह दोनों rich oil and gas reserve वहां पे है। उसके अलावा फिशिंग वाटर है, बहुत तरह के मिनरल है, इसीलिए सारे लोग क्लेम करते हैं और सबसे ज्यादा ये स्पार्टली आइलैंड का क्लेम होता है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझिए, देखिए कैसे क्लेम हुआ। यहाँ पे देखिए South China Sea है, अब ये जो मलेशिया का एरिया है, ठीक। अब देखिए Philippines का एरिया है, ये जो देख रहे हैं, देखिए ओवरलैप हुआ ना। ब्रुनई का एरिया है, और चाइना तो सबको मानता है, पूरा South China Sea ही उनका। अब यहां पे जो ए इस कलर का जो है रेड वाला, थोड़ा सा डार्क रेड है, यह वियतनाम का है आउटपोस्ट, देख रहे हैं। जो चाइना का है वह येलो वाला, देखिए चाइना, हर जगह चाइना है, आउटपोस्ट वहां पे अपना जगह बना रखा है ना। यही कारण है कि दोनों में लड़ाई, चूंकि इंटरनेशनल बॉर्डर में ओवरलैपिंग होता है, ओवरलैपिंग हो रहा है। Clear? Era South China Sea nine dash line, Chinese nine dash line. So this is all about the news. तो यहां आप क्या सीखे, यहां पे सीखे जो डिप्लोमेसी है, Philippines Philippines को इंडिया क्यों साथ दे रहा है, ये देखिए डिप्लोमेसी, दोस्त दुश्मन को नहीं हरा सकते तो उसके दुश्मन को मजबूत कर दो। दूसरी बात, यू एस ए इसका एलाई है, है ना। दूसरा हम देखें कि इसका कारण क्या है, ये है Sierra Madre. Sierra Madre कहां से आया, कैसे कमीशन हुआ? Sierra Madre अभी किसी काम का नहीं है, फिर भी क्यों Philippines इसको रिपेयर कराना चाहता है? सांकेतिक है कि हाँ यह मेरा है, मैं रिपेयर करा, हालांकि रिपेयर के बाद भी कुछ नहीं होगा। चाइना क्यों उनको रिपेयर नहीं करने दे रहा है? इसके अलावा वह South China Sea का स्थिति क्या है, क्यों ये सारे कंट्री आपस में लड़ते रहते हैं इस सी के लिए, Philippines क्यों वोकल है, ये सारी चीज अभी हम लोग यहां पे देखे, डिस्कस किए हैं इस न्यूज के माध्यम से। Clear? So this is all about the news. इसका PDF हमारा टेलीग्राम चैनल है TiwariGeneralStudy, वहां पे मैं डाल दूंगा, वहां से देख लीजिएगा। उस चैनल को भी ज्वाइन कर लेंगे आप। अगर यह इंफॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज इसको लाइक, अपने दोस्तों में शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.